दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपकी अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं नर्सिंग भर्ती 2018। दोस्तों वेबसाइट पर एक अपडेट आप लोगों को नजर आ रहा होगा रोस्टर के रिगार्डिंग। तो क्या जानकारी है, वो रोस्टर क्या है, उस पर क्या लिस्टें दिखाई जा रही हैं, वो देखने वाली बात है। तो सारी चीज़ें मैं समझा देता हूँ आप लोगों को। देखिए सबसे पहले जो मेन जो वेबसाइट है राज स्वास्थ्य dot N I C dot in पर ही अपडेटेड किया गया है। और इस अपडेट के अंतर्गत देखिए यहाँ पर सीधी भर्ती और पदोन्नति के पदों की रोस्टर पंजिका, यानी कि कहने का मतलब ये मेरा है और विभाग का ये मतलब है कि यानी कि सीधी भर्ती यानी कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट डीआर जिसको कहते हैं, और पदोन्नति यानी कि जो प्रमोशन का जो रोस्टर है, किस कैटेगरी को कितने पद मिलेंगे, आप किस कैटेगरी के अंदर सेलेक्ट हुए हैं, वो सारी चीजें यहाँ पर दी गई हैं। इसमें तीन चीजें दी गई हैं दोस्तों। पहली बात तो महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता सीधी भर्ती का रोस्टर के अकॉर्डिंग क्या यहाँ पर आपका मेरिट रहने वाला है, क्या मेरिट रहा है। इसके अलावा प्रशासनिक अधिकारी आपकी क्या यहाँ पर सीनियरिटी वाइज है, संस्थापन अधिकारी वो यहाँ पर दिए गए हैं, और अनुसूचित क्षेत्र यानी कि टीएसपी का भी फिलहाल यहाँ पे अपडेट किया गया है। तो एक एक करके सारी चीजें यहाँ पर आप लोगों को बताते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं एएनएम का ये रोस्टर पंजिका है। इसमें देखिए दोस्तों बताया गया है, पदनाम देखिए ये है महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता सीधी भर्ती 2018। भर्ती की रीतियां यानी कि भर्ती का जो माध्यम है वो कौन सा है, डायरेक्ट माध्यम से, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट। कैडर स्ट्रेंथ यहाँ पे दी गई है 637, और 637 में एसटी को 12 प्रतिशत, एससी को 16 प्रतिशत, जो है बीसी पिछड़ा वर्ग को 21 प्रतिशत, एमबीसी को 5 प्रतिशत, ईडब्ल्यूएस 10 प्रतिशत सीधी भर्ती में। ये तो आरक्षण का यहाँ पर प्रावधान रहेगा। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर देखिए ये फाइल आप लोगों की 32-33 पेज की है। इसमें देखिए ये तो आपका है पूर्व के वर्षों में अग्रसित बैकलॉग आरक्षण, ठीक है। तो बैकलॉग में आप लोग देखेंगे अनुसूचित जाति के देखिए बैकलॉग कितना था, यहाँ पर देखिए 17 आपको नजर आ रहा होगा। और यहाँ पर देखिए अनुसूचित जनजाति ए जय जा, ठीक है। उसके बाद भर्ती का वर्ष आप लोग देखिए, और क्या देखिए यहाँ पर हर कॉलम को आपको सावधानी से देखने की जरूरत है, क्या अनारक्षित है अथवा अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग या फिर आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए आरक्षित है। तो देखिए यहाँ पर पोस्ट देखिए आप लोग देखिएगा टीएसपी एससी, जैसे ये जो, जो पोस्ट जिसके लिए आरक्षित थी उसका आप लोग देखिएगा यहाँ पर लिखा होगा उसके सामने किसके लिए आरक्षित थी। उसके बाद उस, आपका नाम यहाँ पर लिख-, लिखा होगा, और यहाँ पर क्या आप इन वर्ग से नहीं है तो लिखे यहाँ पर देखिए यस लिखा है जब सारे इसी वर्ग से हैं, S C S T O B C M B C से, वहाँ पर लिखा गया है। अग्रेसित आरक्षण यहाँ पर देखिए नील आपको नजर आएगा, प्रतिनियुक्त अधिकारी का हस्ताक्षर और विवरण जिस वर्ग द्वारा उपयोग लिया गया, तो ये जिस कैटेगरी के द्वारा यहाँ पर ये सेलेक्ट हुए हैं उनका यहाँ पर दिया गया। इसी तरीके से देखिए रोस्टर एवं बिंदु संख्या, तो ये यहाँ पर क्रम वाइज आप लोगों के नाम मिलेंगे, ठीक है। तो पूरा आप लोग देख सकते हैं आप कौन सी कैटेगरी से सेलेक्ट हुए हैं, आपका रोस्टर के अकॉर्डिंग मेरिट क्या है, ठीक है, वो आप लोग देखें किस पद के साथ आप सिलेक्ट हुए हैं वो यहाँ पर बताया गया है। तो बत्तीस तैंतीस पेज का है, छः सौ सैंतीस पदों का यहाँ पर विवरण दिया गया है। देखिए आपका ये मेरिट समझिए एक तरीके से, जो रोस्टर पंजी का है उसके अकॉर्डिंग आप लोग देखिए आप कहाँ पर स्टैंड करते हैं, वो चीज़ें यहाँ पर हैं। इस चीज़ को मेनली बात इसकी ये है, ठीक है। तो आप लोग देख लें, इस लिस्ट को लेकर पैनिक होने की, चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। रोस्टर है, पदोन्नति के लिए है, यानी भविष्य में आपका जो प्रमोशन होगा तो इस लिस्ट के अकॉर्डिंग होगा। इस लिस्ट को अपने पास आप लोग सेव करके रखें, रोस्टर तालिका है जो आपको पद मिले हैं उसके अकॉर्डिंग, ठीक है दोस्तों। तो बिल्कुल भी घबराने की इसमें ज़रूरत नहीं है, आप लोग देख लीजिएगा, सारा कुछ इसमें बता दिया गया है। अपनी कैटेगरी देख लीजिए, आप किस कैटेगरी के अंतर्गत हैं। टोटल छः सौ सैंतीस पदों की है। इसी तरीके से यहाँ पर जीएनएम का भी इन्होंने बता दिया है, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग देख सकते हैं। तो ये है पूरी की पूरी जानकारी, पदोन्नति और रोस्टर जो है वो यहाँ पर बता दिया गया है। टोटल छः सौ सैंतीस कैंडिडेट इसमें दिए गए हैं। देखिए लास्ट में जो है सरोज देवी, उनका देखिए किस category T S P S T के अंतर्गत यहाँ पर सेलेक्ट ये हुई हैं। अब अगला अपडेटेड है दोस्तों, ये है आपका प्रशासनिक अधिकारी। तो इसमें भी बता दिया गया प्रशासनिक अधिकारी में देखिए ये है डायरेक्ट इनका है पदोन्नति प्रमोशन के माध्यम से, इनकी तीस की स्ट्रेंथ है, इसमें भी दिया गया एस टी बारह और एस सी सोलह प्रतिशत, ठीक है, अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति। इसमें देखिए, इसमें भी बता दिया गया है, ये कार्मिकों के वर्ष बता दिए गए हैं, कौन सा कार्मिक कब भर्ती हुआ था, ठीक है, और किस कैटेगरी के तहत हुआ था। तो इनका ये जो कैडर है वो है, ठीक है। अब जीएनएम का भी आप लोग देख लीजिए, तो ये जीएनएम का है। विशेषतः इस लिस्ट का मतलब ऐसे ना समझे कोई भी कि भाई ये पदस्थापन की है या कुछ और की है। ये देखिए यहाँ पर 617, यहाँ पर देखिए जो कार्डर संख्या है नर्स ग्रेड द्वितीय जीएनएम 2018 का है, इसमें आरक्षण का भाई है जो दिया गया है। तो इसमें भी आप लोग देखिए किस कैटेगरी से आप सिलेक्ट हुए हैं, यू आर आपकी कैटेगरी दी गई है, किस कैटेगरी का अगेंस्ट आप सेलेक्ट हुए हैं, तो आप लोग इसको देख सकते हैं। तो ये यहाँ पर 30 पेज का है, 617 ये लोग हैं। तो ये रोस्टर है जिसके तहत आपको भविष्य में प्रमोशंस मिलने हैं। आपका ये जो मेरिट क्रमांक है ये रहने वाला है जिसके तहत आप सिलेक्ट हुए हैं। तो इस चीज़ को ध्यान रखें, इस लिस्ट को आप अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं भविष्य में काम लेने के लिए। इसके अलावा कोई ऐसा कोई इसमें आपको कुछ करने की, धरने की या ऐसा कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। मोटा मोटी तौर पर समझने के लिए ये बात है, इस लिस्ट का कोई मतलब वैसे नहीं है कि भाई आपको पद स्थापन का या ऐसा कुछ है, बस ये प्रमोशन और आपका जो है <clears throat> रोस्टर है, ठीक है।
तो इस रोस्टर के तहत आप लोगों को भविष्य में प्रमोशंस मिलने वाले हैं, जो भी है उसके अकॉर्डिंग ये लिस्ट है, अदरवाइज ऐसा कोई भी मतलब इसका नहीं है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत। और ये लिस्टें टेलीग्राम पर मिलेंगे जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में। जय हिंद, जय भारत।